विए ना रूप लेकर आ गए हूं अभी आपने देखा था कुछ चाइम पहले वी वी नहीं आया था और ये दोनों फोन लगबक सात में हैं और एक तरीके साथ के ही फोन है एक दूसरे competition के लिए ही आये हैं लेकिन मैं आपको से पहले भी बता दूं कि इन में कुछ भी competition नहीं है आप लोग को पता है या नहीं पता है मुझे नहीं पता लेकिन ओपो और वीवो एक ही इंसान की company है वो जान पूछ के अलग अलग दिखाया जाता है ताकि अगर इस company के साथ कभी कुछ बुरा हो जाए तो वो चली समाल ले सब कुछ और उसके साथ बुरा हो जाता है तो competition यहापर कुछ नहीं है दोनों ने दिखा यह सिर्फ दिखाते हैं क किन ऐसा है नहीं खेर अभी दोनों फोन लॉंच होए थे एक ही साथ एक ही प्राइस सेग्मेंट पर तुम्हें लेकर आ गया हूँ ओपो एफ सेवन वी वी नाइन के बाद और आप देख सकते हैं मेरे पास 128 GB का वेरिंट हैं पर आपको 64 GB का वेरिंट भी मिल जाता है जो कि कि आपको आराउंड 25,900 निनार में यानि 23,000 रुपे का पड़ेगा लेकिन 128 वाल आप लेंगे तो आपको मिल जाएगा प्राइसिंग देख सकते हैं पीछे की और 27,990 रुपे यानि आपको पड़ जाएगा 28,000 वैसे बॉक्स प्राइसिंग है तो अभी आपको दिखा 3 इंचे की FHD प्लस सूपर, FULL SQD वाली डिस्प्ले आपको यहाँ पर मिल जाती है यह फिलाल मेरे बास ब्लैक कलर का वेरेंट है रेड कलर का वेरेंट इहाँ पर नहीं है बॉक्स के ओपर सभी के ओपर रेड कलर वाला बना रहेगा आप देख सकते हैं इसमें रेर कैमरा आपको 16 Megapixel का मिल जाता है और स्क्रीन साइज में आपको बता चुका हूं पैट्रीज में आपको 3400 mh की मिल जाती है इतने ही कुछ आपको मिलता है 7.8 mm यह ठिक है बाकी बॉक्स के अंदर क्या कुछ मिलता है आपको दिखा देते हैं राइट में लिखा है ओपो लेट में ल बठर आते हैं सपर्में लगी होगी जी हाँ देखें यह एक सील लगी है की इसबसे पहले का टेमी जाता है हम कर फो Admission इस चलिए देखते हैं और कुछ हमें को क्या कुछ मिलता देख सकते हैं कुछ यहाँ आपको इनफर्मेशन मिल जाती है यानि को इनफ Rimoning जाता है क्वा तो टाइब का यहां पर हमको charging brick मिल जाती है देख लेते हैं कितने वोल्ट के फाइब वोल्ट के तो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट यहां पर नहीं है हमारे earphones जो की एक बार फिर से apple की जैसे मतलब एक तरीके से apple earphones से inspired है चलिए और भी चीज़े देख लेते हैं यहां पर एक और आकरी चीज़ बची है वो है हमारा data cable और आप देख सकते हैं यूएसबी 2.0 तो माइक्रो यूएसबी केबल है तो इतना कुछ आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है फ्रेम हो चुका है काफ जाता कंदा तो चलिए इसको साफ करके आप लोग के पास दुबार से आ जाता हूं यह है हमारा फोट सेवन आप देख सकते हैं आपर सिम के ब डायमंड डिजाइन कहा जाता है इसको डायमंड ग्लॉसी फिनिश आप देख सकते हैं काफी सुन्दर लग रहा है आपको दिखाई दे रहा हो यह डायमंड जो है तो चलिए काफी सुन्दर फोल लग रहा है अभी आपको इसका हैंड सॉन भी दे देते हैं तो सामने की और आपको बता है आपको 6.23 इंचिस की Full HD प्लस स्क्रीन मिल जाती है आप देख सकते हैं और एक नौज डिजाइन भी इसमें है लेफ्ट साइड में आपको बता दे हमको मिल जाते हैं हमारे वॉल्यूम रॉकर्स और कुछ भी नहीं उपर के और अगर हम देखे तो हमको हमारा सेकेंड़ी माइक्रोफोन मिलता है नौइस कैंसलेशन के लिए वहीं अगर हम आएं राइट साइड में तो हमको मिल जाती हमारे सिंप्रे और हमारा पावर बटन नीचे के और अगर हम यहां पर लग रहा है और उपर से आपको पता है आइफोन जैसा और वीव जैसा यहां पर लग रहा है ओके इस फोन जो है सेट अप हो चुका है और आप देख सकते हैं काफी अच्छा फोन लग रहा है इसमें आपको जो मिलता है OS वह इसमें आपको मिल रहा है कलर OS 5 जिसके वज़े से फोन थोड़ा सा अलग लग रहा है और ओपो डिवाइस के comparison में आप देख सकते हैं अलग इसे की तरफ से कड़ने से कुछ भी नहीं होता है तो इतना कुछ आपको मिलता है फ्रन्ट स्क्रीन पर आप देख सकते हैं Google कि तरफ से काफीज़ ब्लोट बेर आपको मिल जाता है कुछ टूल्स मिल जाते है तो आपको अपको फिंगर पृण कोर सएसर हूश चले settings में जम करते दिखाते हैं यह UI मुझे काफ़ जादा पसंद आ रहा है तो इतने तरीके के आपको icons मिल जाते हैं आप देख सकते हैं काफ़ सारी चीज़ आपको यहां पर मिल जाते हैं इसमें आपको फिंगर्प्रिंट सेंसर मिलता है फेस और पासकोड भी यहां पर जाती है इतना ही कुछ यहां पर लिखा हुआ है तो यह है इस फोन के बारे में आप देख सकते हैं काफी कुछ आपको बता दिया गया है आगे भी इस फोन को काफ़ ज़्यादा टेस्ट करेंगे फिलाल इसका camera camera UI आप देख सकते हैं काफ़ सारी चीज़ आपको camera UI में मिल जाती है और इसको देखे आपको सुपर विट भी यहां पर आपको option इस तरीकी के भी मिल जाते हैं तो camera के उपर उपर विवने काफी ज़्यादा काम यहां पर किया है काफी सारे option आपको मिल जाते हैं sticker का option मिल जाता है जहां पर आप अलग-अलग stickers लगा सकते हैं और वही इसका camera का feature काफी ज़्यादा अच्छा है expert में यानि प्रो मोड में आपको जाकर दिखाते हैं क्या कुछ यह लोग आपको दे रहे हैं तो यहां पर वही basic सी चीज़े हैं लेकिन यहां पर यह आप देख सकते हैं focus के मामले में काफी अच्छा करा है यह आम तोर पर phones जो है देते नहीं है और जो देते हैं वो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आते हैं focus के मामले में एक्सपर्ट मोड काफी ज़्यादा अच्छा में यह फोकसिंग का ही होता है expert मोड में आई यह सो वगेरा सब लोग देहीं देते हैं चले दिखाते हैं कुछ शॉट्स लेकर आपक अच्छी स्क्रीन क्वालिटी लग रही है कंप्लीट अटिफिशल लाइटिंग में हो मैं और आप देख सकते हैं काफी कुछ क्लियर यहां पर लिखवा नजर आ रहा है तो फोटोस काफी अच्छी आ रही है और आपने देखा होगा मैं काफी ज़्यादा फोन को हिला भी इस आपसे भी काफी अच्छा लग रहा है यह नॉज जो है काफी ज्यादा इरिडेट करता है मुझको स्पेशली मुझे यह नॉज डिजाइन बिल्कुल पसंद नहीं है खेर काफी लोग को पसंद भी होगा तो इतना कुछ है इस वीडियो में अब ही के लिए इतना ही दीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो चलिए रखते हैं इस वीडियो में इतना ही दोस्ते में आपसे लोग को स्ट्राइब निलता हूं सब्सक्राइब वीडियो में टेल दें टेकर बोलते बात ना देकी जै जैहिन वन्दे मात्रम नशे सी जड़ गई है कुड़ी नशे सी जड़ गई